नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित ललितपुर ज़िला के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल कलर के बटन को दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, ललितपुर ज़िला ललितपुर ज़िला भारत देश के उत्तर प्रदेश राज्य में कुल पचहत्तर ज़िलों में से एक ललितपुर ज़िला के नाम से जाना जाता है। ललितपुर ज़िला दक्षिण पश्चिम भाग की ओर बसा हुआ है, जिस वजह से ललितपुर ज़िला की सीमा मध्य प्रदेश राज्य से मिलती है। ललितपुर ज़िला का हेडक्वार्टर ऑफिस ललितपुर शहर में मौजूद है और ललितपुर ज़िला झांसी मंडल के अंतर्गत आता है। ललितपुर ज़िला पहले झांसी ज़िला का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन आज के मौजूदा समय में ललितपुर ज़िला को झांसी ज़िला से अलग किया गया था। ललितपुर ज़िला का गठन एक मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को झांसी ज़िला के बंटवारे के समय किया गया था। ललितपुर ज़िला का इतिहास देखा जाए तो यह ज़िला गौरवशाली इतिहास, प्राचीन मंदिरों, पुरातत्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थलों, सांस्कृतिक विरासत, डैम और एडवेंचर स्पोर्ट के लिए प्रसिद्ध है। ललितपुर ज़िला के पड़ोसी ज़िलों के नाम कुछ इस प्रकार हैं। ललितपुर ज़िला के उत्तर दिशा की ओर झांसी ज़िला, दक्षिण दिशा में मध्य प्रदेश का सागर ज़िला, पूर्व दिशा में मध्य प्रदेश का टीकमगढ़ ज़िला और छतरपुर ज़िला, पश्चिम दिशा में मध्य प्रदेश का शिवपुरी ज़िला और अशोकनगर ज़िला से घिरा हुआ है। ललितपुर ज़िला में पाँच तहसील, छः ब्लॉक, एक लोकसभा, दो विधानसभा, पंद्रह पुलिस स्टेशन, एक नगर पालिका परिषद, तीन नगर पंचायत, तीन सौ चालीस ग्राम पंचायत और सात सौ बावन गाँव में बटा हुआ है। क्षेत्रफल की बात करें तो ललितपुर ज़िला का कुल क्षेत्रफल पाँच हज़ार उनतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और बात करें आबादी की तो साल 2011 जनगणना के अनुसार ललितपुर ज़िला की कुल आबादी बारह लाख बाईस हज़ार के करीब है, जिसमें पुरुष की कुल आबादी छः लाख इकतालीस हज़ार तथा महिला की कुल आबादी पाँच लाख अस्सी हज़ार के करीब है। इस ज़िला का औसत लिंग अनुपात नौ सौ छः के करीब है, यानी कि आबादी के अनुसार यहाँ पर एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ छः महिला रहती है।
व्यवसाय की बात करें तो इस ज़िला का मुख्य व्यवसाय खेती है और यह ज़िला काफ़ी हद तक खेती अर्थव्यवस्था पर निर्भर करता है। जमुनी और बेतवा नदी के किनारे पर बसे होने के कारण इस ज़िला की मिट्टी काफ़ी उपजाऊ है और इस ज़िला में धान, गेहूँ, ज्वार, बाजरा, दलहन इत्यादि प्रमुख फ़सलें उगाए जाते हैं। शिक्षा की बात करें तो इस ज़िला में कई ऐसे छोटे बड़े स्कूल और कॉलेज स्थित हैं, जिसके माध्यम से यहाँ के लोग अच्छी तरह से शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। और बात करें टूरिस्ट स्थल की तो यह ज़िला टूरिस्ट के ख़जानों से भरा पड़ा है। इस ज़िला में बेशुमार कुछ टूरिस्ट स्थलों के नाम इस प्रकार हैं। राजघाट बाँध, देवगढ़, मुकुंद की गुफाएँ, नीलकंठेश्वर मंदिर इत्यादि। यह सभी टूरिस्ट स्थल इस ज़िला में स्थित है और यहाँ के ज़िला वासियों को टूरिस्ट मुहैया प्रदान कराते हैं। सड़क मार्ग की बात करें तो ललितपुर ज़िला की सड़कें काफ़ी अच्छी है और ललितपुर ज़िला सड़क मार्ग से UTTAR PARDESH और देश के प्रमुख शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। वैसे यहाँ से जाने के लिए नियमित बस सेवाएँ भी उपलब्ध है और यहाँ आप अपने निजी कार या वाहन से भी आसानी से पहुँच सकते हैं। वैसे इस ज़िला के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या छब्बीस गुजरती है, जो आगे चलकर देश के बड़े बड़े शहरों के साथ अच्छी तरह से जुड़ी हुई है, जिस वजह से यहाँ के लोगों को बस से मार्ग से जाने में कोई दिक्कत नहीं होती है। और बात करें रेलवे स्टेशन की तो यह ज़िला रेलवे स्टेशन के मार्ग से भी काफ़ी अच्छा है। ललितपुर ज़िला रेलवे मार्ग से UTTAR PARDESH की राजधानी लखनऊ तथा देश के विभिन्न हिस्सों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। ललितपुर ज़िला के नज़दीकी रेलवे स्टेशन का नाम ललितपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन और जाखलौन रेलवे स्टेशन है, जो इन ज़िला वासियों को रेल मुहैया प्रदान कराता है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।